नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपने इस वीडियो में जो हमने Time and Work स्टार्ट किया था राकेश यादव सर के जो क्लास नोट्स थे उसकी जो थर्ड पार्ट है उसको स्टार्ट करने वाले हैं। इसमें जो हम क्वेश्चंस हैं वो 25 से लेके 34 हैं, इनको डिस्कस करेंगे। दो पार्ट जिनके अंदर हमने 24 क्वेश्चंस को डिस्कस कर लिया है, बहुत अच्छे से आप लोगों को कवर करवाए गए हैं। अब मैंने सोचा है कि वीडियोस की लेंथ कम रखकर उसमें क्वेश्चंस कम लिए जाएंगे ताकि आप लोग ना वहां पर ऐसा ना लगे कि लेंथी वीडियो हो गई, देखा नहीं जा रहा है। एक क्वेश्चंस जो है उसको समझाने के लिए टाइम चाहिए, लेकिन लेंथी होने के कारण मैं क्या कर रहा हूँ उसको जल्दी जल्दी करवा रहा हूँ, तो वो चीज़ भी मैं ना करूँ, इसलिए मैंने क्वेश्चंस की क्वांटिटी अब कम रखी है। तो 10 क्वेश्चंस हम डिस्कस करेंगे, या फिर कोई लेंथी क्वेश्चन हुआ तो वहाँ पर हम देखेंगे 5 क्वेश्चन या 6 क्वेश्चन हम डिस्कस कर लिया करेंगे। आपको अच्छे से समझाना मेरा पर्पस है, ना कि ये Time and Work कंप्लीट कराना। तो आज से स्टार्ट करते हैं हम अपनी। तो हम हमारा जो क्वेश्चन 25 या फिर कहें कि जो थर्ड पार्ट की फर्स्ट क्वेश्चन है उसको हम देखते हैं। देखिए, बोला गया है कि 3 man A B C complete work in such way that A work for all the day, B works for first and second day and C works for third fourth fifth day. यहाँ तक अगर मैं आप लोगों को समझाऊं, हिंदी में भी लिखा है कि तीन आदमी ए बी सी इस तरीके से काम करते हैं कि ए जो है वो सभी दिन काम करते हैं। अब आप पूछोगे सभी दिन कितने हैं, भाई यहाँ लिखा ना 5 दिन, भाई 5 दिन है टोटल आपके सामने कि भाई ए जो है वो पांचों दिन काम करेगा। तो मैं यहाँ लिख देता हूँ ए जो है वो 5 दिन तक काम करेगा, ठीक है। फिर बी, बी जो है मतलब ऐसा नहीं है कि ए छोड़ के चला जाएगा, भाई पांचों के पांचों दिन काम कर रहा है, जितने दिन में काम खत्म होना था पांचों के पांचों दिन ए तो काम करेगा। बी जो है वो पहले और दूसरे दिन काम करेगा, यानी वो 2 दिन ही उसने काम किया, 2 डेज ही उसने काम किया। फिर सी ने जो है वो थर्ड फोर्थ फिफ्थ, सी ने जो है सिर्फ 3 दिन ही काम किया कंप्लीट। ये आया समझ में कि भाई यहाँ पर आप लोगों को बताया गया है कि ए जो है वो 5 दिन काम करता है, बी जो है वो 2 दिन काम करता है, सी जो है वो 3 दिन काम करता है। बताने का तरीका अलग है। अब बोला गया कि बी और सी जो है दोनों मिलकर B plus C can do such a work in 2 days. बोला गया कि बी और सी जो काम 2 दिन में करते हैं, ए जो काम है, ए जो आ, मतलब जो बंदा है, जो आदमी है, वो उस काम को 3 दिन में कर देता है। तो यानी कि देखिए एक जो फॉर्मूला आप लोगों को समझना चाहिए जो स्टार्टिंग में मैं यहाँ लिखता हूँ, देखिए एफिशिएंसी मल्टीप्लाई में time is equal to work. अगर आपके सामने जो क्षमता है उसको समय से आप गुना कर देंगे तो आपके सामने काम निकल कर आएगा। तो यहाँ देखिए बी प्लस सी जो है, मैं क्या कर रहा हूँ, इनकी जो क्षमता है, उन्होंने दो दिन में जितना काम किया, भाई यहाँ पर टोटल काम आ गया ना, ये तो काम आ गया, ये काम मैं इक्वल रख रहा हूँ, किसके इक्वल रख रहा हूँ, ए ने तीन दिन में जो काम किया, ये भी तो काम है, कहा कि दोनों काम सेम है, क्या क्या B plus C can do as much work in two days as A alone does in three days. यहाँ पर अगर आप हिंदी में देखेंगे बी प्लस सी दो दिन में उतना काम करते हैं जितना ए जो है वो अकेला तीन दिन में करता है। तो यहाँ पर ये हो गया हमारे सामने। तो अब इससे क्या होगा कि इससे हम निकाल पाएंगे इनकी एफिशिएंसी की रेशो। तो ए नीचे आ जाएगा, दो यहाँ चला जाएगा, तो आप यहाँ देखेंगे, अरे ए लाना था, ठीक है, तो यहाँ देखेंगे तो यहाँ थ्री आ जाएगा, यहाँ टू आ जाएगा। अब यहाँ आगे बोला गया in how many days A B C, अलग अलग पूछा गया कि ए कितने दिन में करेगा, बी कितने दिन में करेगा, सी कितने दिन में करेगा, ये आपसे पूछा गया है। आगे बोला गया है कि बी और सी किसी काम को, उसी काम को जो है बिना ए की हेल्प के छः दिन में कर देते हैं, छः दिन में कर देते हैं। अब यहाँ पर ये तो आपके सामने है एफिशिएंसी की रेशो, उनकी क्षमता, उसे कार्य करने की क्षमता की रेशो जो है वो आप लोगों के सामने यहाँ जो है वो दी गई है। ओके, यहाँ लिख देते हैं सही से। अब बोला गया है कि बी और सी जो है बिना किसी हेल्प के, यानी ए की हेल्प के कोई काम जो है वो छः दिन में कर देते हैं। तो एक जो चीज़ आप लोगों को समझनी चाहिए, देखिए जो एफिशिएंसी की जो रेशो होती है ना, एफिशिएंसी की जो रेशो होती है, अब जो जिन्होंने दिन लिए उसकी जस्ट उल्टी होती है, यानी कि अगर मैं डेज की एफिशिएंसी लगाऊं तो वो डेज की एफिशिएंसी जो है वो टू रेशो थ्री बन जाएगी। आप बोलोगे सर ऐसे कैसे हो जाएगा, तो इसको ऐसे समझो, मैं मान लेता हूँ कि कोई और एक्स वाई ले लेते हैं, ठीक है, ऐसा नहीं है कि आप कहेंगे कि सर आपने फिर से वही ले लिए। तो मैं यहाँ पर एक काम करता हूँ, कोई और ले लेते हैं, एक एक्स है और एक वाई है, ठीक है, ये बीस दिन में काम कर रहा है और ये तीस दिन में काम कर रहा है। टोटल काम क्या बनेगा, साठ बनेगा, इनका एलसीएम ही तो साठ काम जो बनेगा, ठीक है। अब आप इनकी एफिशिएंसी निकालेंगे तो एफिशिएंसी जो है वो एक्स की जो निकल कर आएगी वो निकल कर आएगी आपके सामने तीन, एफिशिएंसी वाई की जो निकल कर आएगी वो निकल कर आएगी दो। तो अगर मैं आपको पूछूं कि एक्स और वाई की एफिशिएंसी की रेशियो क्या रही, तो एक्स की तीन रही, वाई की दो रही। लेकिन मैं पूछूं ये तो एफिशिएंसी की रेशियो है, अरे बताओ कि भैया डेज की डेज की जो रेशियो है वो क्या है, तो डेज की रेशियो में आप क्या करेंगे, इनका निकाल लेंगे भाई, तो बीस ऊपर रखेंगे, तीस नीचे रखेंगे, तो रेशियो जो है वो निकल कर आया आपके सामने दो रेशियो तीन। ये जस्ट उल्टा होता है जो एफिशिएंसी होती है उसका। तो यहाँ पर आप देखिए कि भाई बी प्लस सी की एफिशिएंसी और ए की एफिशिएंसी यहाँ पर आपके सामने, डेज की एफिशिएंसी क्या होगी, जस्ट उल्टी ही होगी ना भाई, टू रेशियो थ्री बनेगी। अब यहाँ पर बोला गया है कि बी और सी जो है पूरे काम को छः दिन में करते हैं, तो यहाँ पर दो इज इक्वल टू छः दे रखा है, दो इज इक्वल टू छः दे रखा है और एक यानी कि ऐसा समझे two unit is equal to छः दे रखा है उन्होंने, तो one unit is equal to three और हमें जो चाहिए थ्री यूनिट, तो तीन यूनिट कितने की बन के आएगी, वो निकल कर आएगी, गुना हो जाएगी इससे तीन से, तो यानी नौ, यानी कि नौ हो गई। यानी कि बी जमा सी किसी काम को छः दिन में कर रहे हैं, ए जो है उस काम को कितने दिन में करेगा, नौ दिन में करेगा। अब टोटल काम कितना होगा, इनका एलसीएम ही तो इनका काम होगा, यानी अट्ठारह काम होगा। आया समझ में? अब क्या बोल रहे हैं, आपको एफिशिएंसी पता है, ए की एफिशिएंसी क्या है भाई, ए की तो एफिशिएंसी आपको पता है दो है, बी जमा सी की एफिशिएंसी कितनी है, तीन है। पूछा क्या है, पूछा ये भाई साहब अलग अलग ये तीनों कितने दिन में काम कंप्लीट कर देंगे, तो यानी आपको बी की भी अलग से चाहिए, सी की भी अलग से चाहिए और ए की भी अलग से चाहिए। तो ए की तो है आपके पास, बी और सी की नहीं है। तो एक बार जरा इस क्वेश्चन में जो पहली लाइन बोली गई थी उस पर आते हैं। इसमें था कि तीन आदमी A B C complete a work in such way that, वही वो अगर काम करने पे आए तो इस तरीके से काम को कंप्लीट कर देते हैं कि ए तो है पांचों दिन काम करेगा, तो यहाँ लिख रहा हूँ कि ए जो है वो पांचों दिन काम करेगा, बी जो है वो दो दिन काम करेगा, बी जो है वो दो दिन काम करेगा और सी जो है वो तीन दिन काम करेगा, सी जो है वो तीन दिन काम करेगा। तो अगर आप देखें तो यहाँ पर आप ए से तो अकेले काम करवा सकते हैं पाँच दिन तक, तो यहाँ पर पाँच दिन तक अगर हम इससे काम करवाएंगे तो दो की एफिशिएंसी से पाँच दिन तक, तो ये तो दस काम कर जाएगा। अब बात आती है भाई साहब टोटल काम तो आपके सामने अट्ठारह है, टोटल काम तो अट्ठारह है, ये लिखा हुआ अठारह काम। अब बी और सी इन दोनों की योग यानी कि इन दोनों की ऐड करके को एफिशिएंसी दी गई है, वो कितनी है, वो तीन है। तो अब अलग अलग कैसे करें, तो एक काम करिए ना, एक इलाज इसमें यह बनता है कि आप एक काम करिए, जो तीन दिन सी ने काम किया आप उसको ना बी के साथ काम करवा लीजिए। भाई साहब अगर काम वो पहले करे या बाद में करे उससे फर्क क्या पड़ता है, उसने तो तीन दिन काम करना है ना, तो आप सी से तीन दिन पहले, तीन दिन पहले क्या, तीन दिन इसके साथ बी के साथ काम करवा लीजिए। तीन दिन बी के साथ तो काम करवा नहीं सकते क्योंकि बी तो है सिर्फ दो दिन ही काम करने वाला, तो यानी दो दिन तक ही काम करवा लीजिए। यानी मैं कहूँ कि बी जमा सी जो है वो दो दिन तक काम कर लेते हैं एक साथ, तो सी कितने दिन बचेंगे, सी के पास एक ही दिन तो बचेगा भाई, तीन में से दो तो उस, दो तो इसके पास चले गए बी के साथ। तो ये क्यों किया, ये इसलिए किया क्योंकि हमारे पास अलग अलग एफिशिएंसी है नहीं, तो कहीं ना कहीं तो कोई तो कोई इलाज करना पड़ेगा ना, तो वही इलाज हम कर रहे हैं। तो बी जमा सी जो है वो दो की एफिशिएंसी से दो दिन तक काम करेंगे, दो दिन तक काम करेंगे तो कितना बनेगा, चार बनेगा। तो आप यहाँ देखिए ये हो गया दस, ये हो गया चार, ये यहाँ पर हमने किया माइन चौदह, चौदह यहाँ पर हमने, अरे गलत हो गया क्या, अरे तीन है कि तीन की एफिशिएंसी है उनकी, सॉरी सॉरी यहाँ पे तीन है, तीन, दो दिन तक तीन की एफिशिएंसी से काम करेंगे तो छः काम हो जाएगा, टोटल चला जाएगा आपके सामने सोलह, तो दो काम जो है वो लेफ्ट होगा, यानी दो काम जो है रिमेनिंग बचेगा। कैसे बचेगा? देखिए दस काम तो ए कर रहा है, छः काम इन दोनों ने मिलके कर लिया, अब बचा कितना आपके सामने? दो काम। अब एक दिन जो बचा है वो सी के पास और काम बचा है आपके सामने दो, तो ये सी जो है वो इस दो काम को एक दिन में करेगा, तो सी की एफिशिएंसी क्या निकल कर आई? भाई साहब दो निकल कर आ गई। तो अब आया समझ में? देखिए सी की एफिशिएंसी दो आ गई, ए की एफिशिएंसी कितनी होगी? ए की एफिशिएंसी ऑलरेडी आपको दो दे रखी है। बी की एफिशिएंसी क्या होगी? बी की आप देख लीजिए ना, बी जमा सी तीन दे रखा है, जिसमें से सी दो है, सी तो है दो, तो ए कि, बी कितना निकल कर आएगा? एक। तो आप देख लीजिए आप कित, जो है वो पूछा गया क्वेश्चन में उनका आंसर क्या होगा। तो पूछा गया है कि ए कितने दिन में करेगा? भाई टोटल काम तो एटीन है ना, तो एटीन को डिवाइड कर दीजिए टू से, तो ए तो नौ दिन में काम करेगा, ये ए का आ गया, ठीक है। बी कितने दिन में करेगा? भाई साहब बी की एफिशिएंसी एक है तो ये तो एटीन ही आएगा, तो यानी बी जो है वो आठ दिन अठारह दिन में काम करेगा। सी कितने दिन में काम करेगा? टोटल काम एटीन है, उसकी एफिशिएंसी से डिवाइड कर दीजिए, दो है तो वो नौ दिन में काम करेगा, तो ये सी की एफिशिएंसी आ, वो सी का टाइम आ जाएगा। तो उम्मीद है आप लोगों के क्वेश्चन है वो अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब आते हैं अपने ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन पे। अब यहाँ पर आपको हिंदी में नहीं मिलेगा, टेंशन ना लेना, मैं कोशिश करूँगा आप लोगों को ये हिंदी में मैं आपको कन्वर्ट कर दूँ, ठीक है। बाकी आगे कोशिश रहेगी कि आप लोगों को साथ ही साथ एक हिंदी में भी यहाँ पर अलग से मिले, जैसे अभी पिछले क्वेश्चन में हमने देखा, ये मिल जाएंगे आपको। अभी फ़िलहाल मेरे पास वो चीज़ अवेलेबल नहीं थी ताकि आप लोगों को यहाँ पे दे पाता। टेंशन ना लें, अगली वीडियो में या उससे अगली वीडियो में आप लोगों को सारे जो चीज़ें हैं वो हिंदी और इंग्लिश दोनों बायलैंग्वेज में मिलेंगे। अब इस क्वेश्चन को मैं हिंदी में भी समझाऊंगा, ऐसा नहीं है कि इंग्लिश में पढ़ दिया। तो यहाँ लिखा गया है ए एंड बी टुगेदर, यानी कि ए जमा बी की बात हो रही है, टुगेदर यानी ए जमा बी की बात हो रही है। क्या बोला गया है कि ए और B can complete work in eight days. A और बी किसी काम को आठ दिन में कर पा रहे हैं। ये कितने दिन में कर पा रहे हैं? आठ दिन में कर पा रहे हैं, ठीक है, एट डेज लगा रहे हैं। बी और C together can complete the same work in twelve days. B और सी जो है उस काम को कितने दिन में कर पा रहे हैं? बारह दिन में कम कर पा रहे हैं। ये आ गया समझ में अपने को। अब आगे बोला गया A and B start together and works for four days. अब इस लाइन पे आने से पहले जितना ये दिया गया है एक बार उस पर वर्क कर लेते हैं। तो यहाँ पर अपन रेशो निकाल, रेशो के इनकी एफिशिएंसी निकाल लेते हैं, टोटल वर्क निकाल लेते हैं। तो देखिए ए प्लस बी जो है वो कितने दिन तक काम कंप्लीट कर देते हैं? आठ दिन में। बी और सी कितने दिन में काम कंप्लीट कर देते हैं? बारह दिन में। अब टोटल काम अगर हम निकालें, टोटल काम हम निकालें तो यहाँ इनका एलसीएम आएगा चौबीस, और ए और बी की जो एफिशिएंसी निकल कर आएगी वो तीन, और बी प्लस सी की जो एफिशिएंसी निकल कर आएगी वो है दो। अब आते हैं आगे। अब बोला गया है कि ए और B start work together for four days. भाई ए और बी ने काम करना शुरू किया और उन्होंने एक साथ काम किया और चार दिन तक काम किया। ये बात बोली गई कि A and B starts together and works for four days, कि भाई उन्होंने चार दिन तक काम किया, देन ए लीव, ए जो है वहां से फिर छोड़ के चला जाता है। ये हो गया हमारे सामने। दिस वर्क्स, इस काम को वो छोड़ के चला गया। B works next two days, B ने फिर दो दिन, अगले दिन दो दिन काम किया, अगले दो दिन उसने काम किया, एंड ही ऑल्सो लीव्स, फिर बी भी छोड़ के चला गया। Now remaining work is completed by C. अब जो काम बच गया वो सी ने किया, कितने दिन में? एट डेज में। वो आठ दिन में सी ने काम कंप्लीट किया। तो ये आ गया आपके सामने eight days. Find how many days are taken by C. पूछा गया कि सी जो है वो काम को अगर कंप्लीट करेगा तो कितने दिन लेगा। अब यहां पर देखिए कंप्लीट की बात हो रही है यहाँ पर, ओके। तो अब आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको एफिशिएंसी जो है वो ए प्लस बी और बी प्लस सी के टाइप में दे रखी है, अलग अलग से तो नहीं दे रखी ना। तो अभी जैसे पच्चीसवां क्वेश्चन किया ना, वही ट्रिक हमें यहाँ पे लगानी पड़ेगी। वो ट्रिक नहीं, वो एक तरीके से तरीका है, कोई शॉर्ट ट्रिक नहीं है, वैसे ही इस क्वेश्चन को करना पड़ेगा। तो एक काम कर लीजिए, ए प्लस बी तो हमारे पास है ही, चार दिन तक करेंगे। तो यहाँ से काम कर रही है ना, बी जो है वो दो दिन तक काम करेगा और सी जो है वो आठ दिन तक काम करेगा। भाई आप सी से पहले काम करवा लीजिए या बाद में काम करवा लीजिए, उसे आठ दिन तक तो काम करवाना पड़ेगा ना। तो आप एक काम करिए ना, उसके आठ दिन में से दो दिन इस बी के साथ लगवा लीजिए। तो क्या होगा कि भैया ए बी यहाँ पर काम कर लेंगे चार दिन के लिए, बी प्लस सी यहाँ पर काम कर लेंगे दो दिन के लिए, और अकेला सी जो है वो बच जाएगा, वो छः दिन काम कर लेगा। भाई इसके दो दिन हमने इसके साथ जोड़ दिए। क्यों जोड़ दिए? क्योंकि यहाँ पर आपके सामने जो जो एफिशिएंसी है वो ऐड करके दी हुई है, बी प्लस सी करके दी हुई है, ए प्लस बी करके दी हुई है। तो हमें एडजस्ट तो करना पड़ेगा ना, क्वेश्चन तो हमें निकालना पड़ेगा। तो अब देखिए यहाँ पर आपके सामने एफिशिएंसी जो है वो ए प्लस बी की कितनी है, तीन है, और बी प्लस सी की एफिशिएंसी कितनी है, दो है। तो इनको ऐड करेंगे, तो इनको मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ बारह बन के आया, यहाँ पर चार बन के आया, इनको ऐड करेंगे तो ये बनेगा सोलह। काम है आपके सामने चौबीस, कहाँ लिखा हुआ है, ये हमने निकाला था। कितना कर लिया, सोलह, बच कितना गया, आठ बच गया। अब यहाँ पर आठ आपके सामने काम बच गया। अब इस आठ काम को कौन करेगा, ये महाशय बैठे छह दिन में इस आठ काम को करेंगे। तो आठ जो काम है वो सी करेगा, कितने दिन में, छह दिन में। तो एक दिन में कितना, यानी एफिशिएंसी उसकी कितनी निकल कर आएगी, चार बटे तीन। अब पूछा गया, ये सी की एफिशिएंसी आपके सामने निकल कर आ गई। अब पूछा गया है कि सी जो है पूरे काम को कितने दिन में करेगा। तो देखिए टोटल काम है आपके सामने चौबीस, सी की एफिशिएंसी कितनी है, फोर बाय थ्री। अब फोर बाय थ्री में थ्री तो ऊपर घूम के चला जाएगा, तो ये बनेगा आपके सामने ट्वेंटी फोर, यहाँ फोर, यहाँ थ्री, ये आएगा छः, छः को मल्टीप्लाई करेंगे तीन से तो एटीन डेज जो है आपके सामने आंसर आ जाएगा। यहाँ पर है क्या एटीन डेज, ये रहा एटीन डेज। क्लियर। तो ये हो गया आपके सामने छब्बीसवां क्वेश्चन। अब आते हैं अपने सत्ताईसवें क्वेश्चन पर। अब देखिए, हर बार मैं ये नहीं कहूँगा कि आप वीडियो पॉज करिए, एक बार खुद ट्राई भी करके देखिए। ऐसा नहीं है कि मैं करवाए जा रहा हूँ तो बस आप लगे हुए हैं। एक बार आपकी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि बिना बोले वीडियो को पॉज कर दीजिएगा। आप एक बार खुद ट्राई करिए क्वेश्चन को, आपसे होगा तो अच्छी बात, नहीं होगा तो भी अच्छी बात। देखिए एटलीस्ट हम ट्राई करते हैं तो कहीं ना कहीं हमारा दिमाग चलता है, हम कोई ना कोई तरीका खोजते हैं, भले गलत खोजें तो हमें पता चलेगा ना ये गलत है, उससे दिमाग रन करता है। ऐसा नहीं है कि आप बैठे बैठे बस देख रहे हैं आपको वो चीज़ें समझ में आ रही, ये कोशिश करने से ही होती हैं, बिना कोशिश करने से आप लोगों को कुछ भी समझ नहीं आएगा। तो एक बार ये सत्ताईसवां क्वेश्चन करके देखिए। चलिए उम्मीद करता हूँ आप लोगों ने करने की कोशिश की होगी। तो देखिए पढ़ते हैं इसको। ए मैन हैज थ्री सन, एक आदमी के तीन बेटे हैं भाई। उसमें बोला गया फर्स्ट और सेकंड जो है वो किसी काम को 24 और 36 दिन में कर देते हैं, ठीक है, रिस्पेक्टिवली। तो मैं मान लेता हूँ ए, बी और सी, ये पहला है, ये सेकंड है और ये थर्ड है, ठीक है, ये बेटे हो गए उसके। अब बोला गया है ए जो है यानी पहला बेटा जो है वो 24 दिन में काम कर लेता है, दूसरा बेटा जो है वो 36 दिन में काम कर लेता है, ठीक है। In how many days third son will complete the work, पूछा गया कि जो तीसरा महाशय है वो काम को कितने दिन में कंप्लीट कर लेगा। एक तो ये क्वेश्चन पूछा गया। आगे बोला गया if the man could alone complete the whole work in thirty six by eleven days. भाई अब इनके बाप की जो काम करने का दिन है वो दे रखे हैं, वो कितने दिन में कर देते हैं भाई, वो छत्तीस बटे ग्यारह दिन में वो काम कंप्लीट कर देता है। यहाँ पर आपको थ्री से ही three by three three by eleven में आपको दे रखा है, मैंने यहाँ पर आपको जब टाइप करना था इसको फ्रैक्शन में ही दे दिया सीधा। तो यहाँ पर आपके सामने बोला गया है छत्तीस बटे ग्यारह दिन में वो काम कंप्लीट कर देते हैं। The man can do double the work in the same time in what time all his son together can complete the work. अब आपको यही समझ नहीं आई है तो यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर लिखा गया है कि वो आदमी उतने ही समय में उन तीनों से दो गुना काम कर देता है। तो मैं ये कह सकता हूँ ना कि जो ये मैन है, ये जो मैन है उसकी जो एफिशिएंसी है उनसे अपने बेटों से दो गुना है। उन तीनों बेटों को अगर हम मिला दें उनकी दो गुना उसकी एफिशिएंसी है। क्लियर हुआ? तो ये आपके सामने जो है वो दी हुई इंफॉर्मेशन है जो मैंने अभी तक आपके सामने यहाँ लिखी है। अब आते हैं इस पे वर्क करते हैं। तो मैं यहाँ लिख रहा हूँ, अरे भाई साहब कहाँ गायब हो जाते हो, ये यहाँ लिख रहा हूँ, ये ए हो गया, ये बी हो गया, ये सी हो गया। सी नहीं लिखेंगे, यहाँ पर मैन लिख देते हैं क्योंकि सी की हमें अभी दे नहीं रखी। तो यहाँ पर ए जो है वो चौबीस दिन में काम कर रहा है, बी जो है वो छत्तीस दिन में काम कर रहा है, ये जो मैन है वो छत्तीस बटे ग्यारह दिन में काम कर रहा है। अब जब हम इनकी एफिशिएंसी निकालेंगे तो टोटल वर्क निकाल लेते हैं। टोटल वर्क निकालने पे आएंगे, एक मिनट।
हाँ टोटल वर्क निकालने पे आएंगे तो यहाँ पर आपके सामने 72 इनकी आ जाएगी, एलसीएम आ जाएगा, एलसीएम यहाँ पर आ जाएगा आपके सामने 72, यह आ जाएगा आपके सामने 3, यह आपके सामने आ जाएगा 2, ये आपके सामने आ जाएगा 2 और 1 22, ये आ जाएगा 22। तो यहाँ देखिए मैन की जो एफिशिएंसी निकल कर आई आपके सामने कितनी, 22। अब ए बी और सी की तो है नहीं, ए की तो आपके सामने पता है 3 है, बी की आपको पता है 2 है, ये आपको निकालनी है। अब यहाँ पर 2 है तो 2 इसके नीचे आ जाएगा तो इसको कर देगा डिवाइड, यहाँ आ जाएगा 11, यहाँ बचेगा 3 जमा 2 प्लस क्वेश्चन मार्क या कहीं सी, यानी 5 इधर चला जाएगा, इसमें 11 में से माइनस हो जाएगा यानी 6, तो सी की एफिशिएंसी आ जाएगी आपके सामने 6, यानी थर्ड सन की एफिशिएंसी आ गई। टोटल काम आपके सामने कितना है 72, 6 उसकी एफिशिएंसी है, कितने दिन लगेंगे, ये दिन लगेंगे आपके सामने 12 दिन। तो ये हो गया आपके सामने ट्वेंटी सेवन्थ क्वेश्चन कि 12 दिन में जो है वो सी जो यानी जो थर्ड सन है वो काम कंप्लीट कर पाएगा। क्लियर हुआ। अब आते हैं अपने ट्वेंटी एट्थ क्वेश्चन पे। चलिए एक बार खुद कोशिश करिए, फिर मैं ये आप लोगों को क्वेश्चन करवाता हूँ। ओके, अब काफ़ी सारों को शिकायत रहेगी सर ये हिंदी में नहीं है, तो कोई बात नहीं, ये जो छोटे-मोटे क्वेश्चन है इनको हिंदी में मैं करवा दूंगा, अभी आपको कन्वर्ट करा दूंगा, बाकी आने वाले वीडियोस में मैं साथ में रखूंगा भी कि भाई यहाँ पर आपको हिंदी में भी मिले और इंग्लिश में मिले, जैसे बाकी क्वेश्चंस मिलते आ रहे हैं। अभी यहाँ पर मेरे पास वो चीज़ अवेलेबल नहीं थी इसलिए मैं लगा नहीं पाया। अब चलिए क्वेश्चन करते हैं। लिखा गया है कि A is forty more, forty percent more efficient than B, they together, यहाँ पर है, इसके बाद है they together complete the whole work in 15 days. अब यहाँ पर लिखा है स्टॉप। इसको मैं समझाऊं तो ऐसा है कि ए जो है वो 40% ज़्यादा क्षमता रखता है बी से। तो अगर आप कहें कि बी की 100 क्षमता है तो ए की कितनी क्षमता होगी, इससे 40 ज़्यादा है, 40% ज़्यादा है। तो इसका 100 का अगर आप 40% निकालेंगे तो आप अगर 100 का 40% निकालेंगे तो कितना बनेगा, 40 ही बनेगा। और इस 40 ज़्यादा है बी से, तो बी की हमने मानी 100, तो ए की कितनी हो जाएगी 140। वैसे ये परसेंटेज में भी सिखाएंगे कि 100 दिया है सीधा 140 लिख देंगे। अभी ये इसलिए क्या है क्योंकि ये ईजी होता है, जिसको समझ में ना आए इसलिए उनके लिए मैं 100 रखा है। अब इनकी रेशो अगर मैं एफिशिएंसी की निकालूं, ए और बी की अगर एफिशिएंसी की रेशो निकालूं तो 140 ऊपर जाएगा, 100 नीचे आएगा, 0 से 0 कटेगा, यहाँ 7 आएगा, यहाँ 5 आएगा। तो ए की एफिशिएंसी 7 है, बी की एफिशिएंसी 5 है। अब बोला गया कि दोनों मिलकर काम करते हैं, 15 दिन में वो काम कंप्लीट कर देते हैं। तो ए जमा बी जो है इनकी एफिशिएंसी की जो रेशो है वो आपके सामने है, और इनकी एफिशिएंसी अगर मैं जोड़ूं तो 12 हो गई।
कहा गया कि 12 एफिशिएंसी है, 12 एफिशिएंसी से वो दोनों 15 दिन तक काम करेंगे तो काम कंप्लीट हो जाएगा। तो ये टोटल वर्क आ गया ना आपके सामने, 12 गुना में 15 जो है ये आपके सामने क्या आ गया, ये आ गया आपके सामने टोटल वर्क। ये टोटल वर्क है। टोटल वर्क कैसे है, मैंने कहा ना एफिशिएंसी की आप मल्टीप्लाई करवा दीजिए टाइम से, तभी आपको स्टार्टिंग में वो मैंने फॉर्मूला दिखाया था, टाइम से आप करवा दीजिए तो आपके सामने निकल कर आएगा वर्क। यही फॉर्मूला आपको पूरे इस Time and Work में चलना है। तो अब एफिशिएंसी ये रही, टाइम ये रहा, तो बन गया ना टोटल वर्क, ये टोटल वर्क बन गया। अब आगे पूछा गया है in how much time they alone do the work, पूछा गया कि वो अकेले अकेले उस काम को कितने दिन में करेंगे। तो भाई साहब पहले आते हैं ए महाशय, ए महाशय की एफिशिएंसी है सेवन, तो यहाँ पर हम सेवन से मल्टी डिवाइड कर देंगे, तो 180 को जब आप सेवन से डिवाइड करेंगे तो ये बन के आएगा 25, ऊपर आएगा पाँच और एक, पच्चीस से ही पाँच बटे सात। अब बी आएगा, बी इस काम को करेगा बारह गुना में पंद्रह, एफिशिएंसी कितनी है बी की, बी की एफिशिएंसी पाँच है तो पाँच इधर आएगा तीन, तो यानी ये निकल गया आएगा छत्तीस। तो ये आपके सामने आ गए इनके आंसर कि भाई साहब ए जो है पच्चीस से पाँच बटे सात दिन में काम करेगा और बी जो है वो छत्तीस दिन में काम करेगा। तो ये हो गया आपके सामने ए जो इसका राइट आंसर। ये ट्वेंटी एट्थ क्वेश्चन हो गया। ऐसा ही क्वेश्चन आप लोगों को करना है, ये रहा सेम वैसा ही क्वेश्चन है, एक बार जरा ट्राई करके देखिए। हाँ इसमें लिखा हुआ है कितने दिन में करेगा, ये माँ करेगा। पहले सोचा कि ऑप्शन नहीं लेते हैं, फिर सोचा ऑप्शन ले ही लेते हैं। आप इस पे मत चलिए, पंद्रह दिन आपके सामने दिया हुआ है, एक बार आप खुद ट्राई करके देखिए। ओके चलिए करते हैं, वही सेम ट्रिक हमें लेनी है। भाई साहब बी मान लेते हैं सौ, ए कितना हो जाएगा, पचास प्रतिशत उससे ज़्यादा है तो एक सौ पचास। एफिशिएंसी इनकी रेशियो निकालेंगे तो एफिशिएंसी की रेशियो निकल कर आएगी तीन दो। ठीक है, अब बोला गया then in how much time, यहाँ पर अब थोड़ा सा अलग हो गया कि then in how much time they together complete the whole work. भाई ए प्लस बी मिलकर उस काम को कितने दिन में कर देंगे ये पूछा गया है। अगर A alone complete the whole work in 25 day, अगर ए अकेला उस काम को 25 दिन में करता है तो भाई साहब ए की एफिशिएंसी तो तीन दे रखी है, दिन उसके पास 25 दे रखे हैं, तो टोटल वर्क कितना निकल गया आपके सामने पिचहत्तर। अब पूछा गया है कि दोनों मिलकर उस काम को करें तो कितने दिन में करेंगे, भाई दोनों की एफिशिएंसी जोड़ें तो पाँच है, काम आपके सामने पिचहत्तर है, तो डिवाइड कर देंगे आपके सामने टाइम निकल कर आएगा, तो ये निकल कर आएगा आपके सामने पंद्रह, तो फिफ्टीन डेज आपको यहाँ पर लगेंगे इस काम को कंप्लीट करने में। तो वैसा ही क्वेश्चन था जो अभी हमने ट्वेंटी एट्थ क्वेश्चन किया, हूबहू वही चीज़ दे दी। ये भी वैसा ही क्वेश्चन है, इसके सामने भी आपको ऑप्शन दिया गया है और उस पर टिक लगा है कि इसका आंसर क्या है। फिर भी एक बार आप खुद ट्राई करिए कि ये क्वेश्चन आपसे हो पा रहा है कि नहीं पा रहा। थोड़ा सा इसके अंदर ट्रिकी है या फिर कहेंगे थोड़ा इसके अंदर चेंज किया गया, एक बार एटलीस्ट आप ट्राई करके देखिए।
तो चलिए करते हैं अब आपके सामने। तो देखिए यहाँ बोला गया है A is 200% more efficient than B. A जो है वो बी से 200% ज़्यादा एफिशिएंट है, यानी क्षमता रखता है। भाई मान लो बी जो है वो 100 काम करता है या 100 ईंट चक सकता है, तो बी कितनी चक सक, ए कितनी चक सकता है, उससे 200% ज़्यादा, तो यानी वो 300 ईंट चक सकता है। 200% इससे ज़्यादा चकेगा ना, तो यानी 200% ज़्यादा चकेगा, 100 तो चकता ही चकता है, उससे 200 ज़्यादा चकेगा, तो यानी एक ही एफिशिएंसी कितनी निकल, एक ही जो है वो क्षमता कितनी निकल कर आएगी, वो 300। अब इनकी रेशो बात करूं एफिशिएंसी की, तो ए बाई बी हो जाएगा आपके सामने थ्री बाय वन। अब बोला गया है ये एफिशिएंसी की रेशो है, ध्यान रखना ये एफिशिएंसी की रेशो निकल कर आई है। इसमें बोला गया है कि while A takes thirty days less to complete a work than B, कि भाई ए जो है वो 30 दिन कम लेता है बी से काम को कंप्लीट करने में। तो अभी मैंने आप लोगों को एक चीज़ समझाई थी कि जो एफिशिएंसी की जो रेशो होती है वो जस्ट उल्टी होती है डेज की रेशो से। अगर आपके सामने एफिशिएंसी की रेशो थ्री रेशो वन दे रखी है तो डेज की कितनी बनेगी, वन रेशो थ्री। कैसे भाई, मैंने बताया ना, मान लीजिए ए किसी काम को 20 दिन में कर रहा है, बी उस काम को 30 दिन में कर रहा है, तो इनकी एफिशिएंसी निकालूं तो देखिए निकल कर आएगी यहाँ 3 और यहाँ 2, ये तो एफिशिएंसी की रेशो होगी तीन रेशो दो। अगर डेज की एफिशिएंसी की बात, डेज की रेशो की अगर हम बात करूं तो यहाँ देखिए ये 0 से 0 कटा तो यहाँ 2 बनेगी, यहाँ 3 बनेगी, जस्ट उल्टा बनता है यहाँ पर। तो यहाँ देखिए एफिशिएंसी की रेशो तो आपके सामने है, डेज की रेशो अगर हम बात करें तो यहाँ 1 आएगा, यहाँ 3 आएगा। अब ये क्यों किया, क्योंकि भाई देखिए इसमें बोला गया है मान लीजिए ए ने कोई टाइम लिया, ए ने कुछ दिन लिए, वो 30 दिन कम थे बी से, भाई बी ने ज़्यादा दिन लिए, बी माइनस ए निकल कर आया आपके सामने 30 दिन। ये डेज की बात है, ये डेज की बात हो रही है। आप यहाँ पर एफिशिएंसी नहीं लिख सकते सीधा ही, भाई एफिशिएंसी लिख दें क्या, यहाँ डेज लिखा जाएगा। भाई ए और बी की जो डेज की रेशो है यहाँ पर लिखा गया। तो मान लीजिए भाई बी ने कितने लिए, 3 लिए, थ्री एक्स लिए, ए ने कितना लिया, एक्स लिया, तो कितना निकल गया, 30 निकल गया। Two x is equal to कितना, thirty, x is equal to कितना, 15। तो यहाँ पर आप देखेंगे ये 15 है तो ये कितना हुआ, ये 45 हुआ। अगर आप देखेंगे तो ये 45 हुआ, दोनों के बीच का जो डिफरेंस है वो 30 निकल कर आ रहा है। अब बोला गया है बताओ कि भाई दोनों अगर मिलकर they together complete the whole work, दोनों अगर मिलकर काम करें तो काम को कितने दिन में कंप्लीट कर पाएंगे। भाई काम कितना है, एक तो पहले ये डिसाइड कर लेते हैं। भाई ए ये रहा, बी ये रहा, ए 15 दिन में कर रहा है, बी 45 दिन में कर रहा है। अब आप देखेंगे तो काम आपके सामने जो निकल कर आएगा वो 45 निकल कर आएगा। ए की एफिशिएंसी कितनी है वो ऑलरेडी आपके सामने यहाँ है, यहाँ पर भी आप देखेंगे तो वही निकल कर आएगी 3, यहाँ 1 निकल कर आएगी। तो 45 वर्क है, वर्क कितना है, पैंतालीस यानी फोर्टी फाइव। उसको एफिशिएंसी, टोटल एफिशिएंसी से डिवाइड कर दो, एफिशिएंसी से डिवाइड कर दो, आपके सामने क्या निकल कर आएंगे, डेज निकल कर आएंगे। एफिशिएंसी कितनी है, एक येरी तीन येरी, तो टोटल हो गया आपके सामने चार। आपके सामने आंसर आएगा ग्यारह से एक बटे चार दिन, तो इसका आपके सामने आंसर हो जाएगा डी। क्लियर? तो ये हो गया आपके सामने थर्टी क्वेश्चन। अब आते हैं थर्टी वन क्वेश्चन के ऊपर। बोला गया है A takes as much time as B plus C take to finish a job. A plus B finish the job in 10 days, C alone do the same job in 15 days. In how many days B alone can do the same work? वही क्वेश्चन आपके सामने हिंदी में लिखा है कि A और B प्लस C किसी काम को करने में बराबर समय लेते हैं। तो मैं यहाँ लिख रहा हूँ कि A जो है वो बराबर है B जमा C के। A B किसी काम को 10 दिन में कर देते हैं, तो यहाँ पर मैं लिखता हूँ कि A जमा B किसी काम को 10 दिन में कर देते हैं, C अकेला उस काम को 15 दिन में कर देता है, C उस काम को 15 दिन में कर देता है। पहले तो एक काम करो, जो इन्फॉर्मेशन दी है उससे टोटल काम निकाल लो, तो यह आपके सामने 30 आएगा, इसकी एफिशिएंसी 3 आएगी, इसकी एफिशिएंसी 2 आएगी, यानी C की एफिशिएंसी 2 है, A जमा B की एफिशिएंसी कितनी है आपके सामने 3 है। अब बोला गया है कि B अकेला उस काम को कितने दिन में करेगा, ये निकालना है, जस्ट सिंपल क्वेश्चन। तो देखिए आपके सामने एफिशिएंसी जो है वो एक तरीके से आप देखिए ना दो हिस्सों में बांट रखी है, दो हिस्सों में बांट रखी है, ए जम A equal to B plus C. अगर टोटल एफिशिएंसी की बात करूं तो देखिए 5 एफिशिएंसी बन रही है, total efficiency A plus B plus C जो है वो 5 एफिशिएंसी बन रही है। इसको आप ऐसा भी कर सकते हैं कि A plus B plus C जो है वो 5 बन रही है, तो A की जगह तो आप रख सकते हो B प्लस C को भी, तो B plus C plus B plus C ऐसे भी कर सकते हो। कैसे किया भाई, A जो है वो बराबर है B जमा C के, तो ये भी तो है ना। तो आप यहाँ पर देखेंगे A की जगह B प्लस C रख दीजिए, तो दो बार B बनेगा, दो बार C बनेगा, दो बार C बनेगा, तो यहाँ पर आप देखिए ये दो हो गया, ये दो हो गया, चार हो गए ना, ये दो है, ये दो है, कैसे दो है, यहाँ से निकाला तो सही हमने, तो ये चार हो गए, चार उधर जाके पांच में से माइनस हो जाएंगे, ये पांच दे रखा है तो एक बचेगा, दो बार बी हो जाएगा, दो बार बी कैसे, एक ए बी एक ए बी, तो दो बार बी हो गया, सिंगल बी कितना बनेगा एक बटे दो, एफिशिएंसी निकल कर आएगी बी की एक बटे दो, टोटल काम कितना तीस, उसको डिवाइड कर दो एक बटे दो से, तो ये दो ऊपर घूम के चला जाएगा, यानी सिक्सटी डेज लग जाएंगे बी, बी को काम कंप्लीट करने में। दूसरा तरीका क्या है, देखिए दूसरा तरीका बड़ा आसान से है। तो आप यहाँ देखिए ना, टोटल एफिशिएंसी तो तीनों की पाँच ही है ना, दो इक्वल इक्वल हिस्सों में बांटना है, दो इक्वल इक्वल हिस्सों में बांटना है, तो ढाई यहाँ आएगा और ढाई यहाँ बनेगा, इतना ही तो बनेगा। अब इस ढाई में से आपको पता है सी कितना है, दो है, तो बाकी बचा कितना, बी कितना होगा, हाफ ही तो होगा भैया। और क्या है इसके अंदर, ये तो आप लोगों को थोड़ा सा डिटेल से करवा दिया, करना चाहो तो आप ऐसे भी कर सकते हो। क्लियर हुआ। अब आते हैं अपने थर्टी सेकेंड क्वेश्चन के ऊपर। अब यहाँ बोला गया है, देखिए थर्टी सेकेंड क्वेश्चन और एक जो क्वेश्चन अलग से मैंने आप लोगों को रखा है, ये दोनों सेम है। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आप लोगों को चलो यही करा देता हूँ क्योंकि इसके हिंदर हिंदी भी है। ए बी सी जो है वो किसी काम को तीस दिन में कर देते हैं, वो अगर एक साथ काम करते हैं, ठीक है। ए सी जो है, ए जमा C are twice efficient than B, यानी कि ए जमा सी जो है वो दो गुना ज़्यादा एफिशिएंट है बी से, यानी मैं बी को अगर उनके बराबर रखना है तो उसे दो से मल्टीप्लाई करवा देता हूँ। क्लियर हुआ। And A and B are thrice efficient than C, A और बी जो है वो तीन गुना ज़्यादा एफिशिएंट है सी से। Find in how many days A alone complete the work, बताना है कि ए अकेला उस काम को कितने दिन में करेगा। तो आप यहाँ पर देखिए, इसमें आपको दो इक्वेशन दी गई हैं, इसी से आपको ये क्वेश्चन करने की ट्राई करना है। तो यहाँ देखो ए जमा C is equal to twice of B, तो अगर आप ये करेंगे तो ए जमा सी के यहाँ बी आ जाएगा और उधर क्या बनेगा टू बाय वन। इसमें आप देखेंगे तो ए जमा बी के नीचे आ जाएगा आपके सामने सी, वहां बनेगा three ratio one, three by one, ठीक है। अब हर एक की अकेले अकेले तो निकालनी पड़ेगी ना, तभी तो भाई साहब ए का बनेगा। अब यहाँ पर आप देखेंगे अरे बी की दे रखी है, यहाँ पे सी की दे रखी है, सर ऐसा कर लेना बी की तो यहाँ पर आपके सामने वन दे रखी है, तो यहाँ पर ए बी की तीन दे रखी है, तो यहाँ पर वन रख लो, यहाँ पर वन रख लो, यहाँ पर वन रखेंगे तो बी ए की कितनी निकल कर आएगी, दो निकल कर आएगी। लेकिन अगर ऐसी काम करेंगे तो यहाँ पर देखिए ए जमा सी की ही दो है, जिसमें अगर आप ए को दो बना दोगे तो सी को क्या बनाओगे, सी को कहोगे सर जीरो बना, अरे भैया सी की यहाँ पर वन दे रखी है, तो दिक्कत ये होगी ना। तो क्या करें, तो करें ये कि कुछ ना कुछ इसका इलाज हमें करना पड़ेगा। करना क्या पड़ेगा भाई, इन दोनों को एक बार सेम कर लेते हैं। सेम कैसे करें, तो यहाँ देखो कि भाई देखो ए बी और सी, इस वाली इक्वेशन की बात कर रहा हूँ, ठीक है, इस वाली इक्वेशन की बात कर रहा हूँ। तो अगर मैं इसको जोड़ूं ए जमा बी जमा सी को तो तीन बन रहा है, और अगर मैं नीचे वाली इक्वेशन को जोड़ूं, नीचे वाली इक्वेशन इस इक्वेशन को जोड़ूं तो यहाँ पर बनेगा ए बी और सी इज इक्वल टू चार। भाई है तो तीनों सेम ही, तीनों सेम है तो इनकी एफिशिएंसी अलग अलग क्यों बन रही है, सेम करो इनको। सेम कैसे करेंगे, सेम करने का तरीका ये है कि भाई साहब यहाँ पर आप चार से गुना कर दो, यहाँ से आप तीन से गुना कर दो, क्या हो जाएगा, इससे सेम हो जाएंगे। सेम कैसे, अब देखिए ए जो है यहाँ पर इस ऊपर वाली में, इस हरे वाले में जो मैंने गोला लगा रखा है इसमें देखिए जरा, बी कितना दे रखा है, बी वन दे रखा है, बी कितना दे रखा है, बी वन दे रखा है, और ए जमा सी कितना दे रखा है, ए जमा सी कितना दे रखा है, दो दे रखा है, ठीक है। जब आप इसको चार से गुना करेंगे तो यहाँ तो चार बनकर आएगी, इन दोनों की ए जमा सी की आठ बनकर आएगी, ए जमा सी की कितनी बनकर आएगी, आठ बनकर आएगी, बी की कितनी बनकर आएगी, चार बनकर आएगी। अब नीचे वाले में देखेंगे, नीचे वाले में ए जमा बी की तो तीन दे रखी है और सी की अकेले एक दे रखी है, तो यहाँ पर आप इससे तीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये तीन बनकर आएगा, ये नौ बनकर आएगा। तो यहाँ पर ए जमा बी जो है वो नौ बनकर आएगा और सी जो है वो तीन बनकर आएगा। अब इससे आप निकाल सकते हैं। तो देखिए बी अगर आपके सामने चार है और ए और बी नौ है तो ए की एफिशिएंसी कितनी आएगी, पाँच है, बी की कितनी है, चार है, सी की कितनी है, तीन है। अब जिससे पूछा है उससे निकाल दो। पूछा गया है कि भाई ए कितने दिन में काम करेगा, अरे कहाँ गए, ए कितने दिन में काम करेगा, अकेला ए कितने दिन में काम करेगा। पहले तो टोटल वर्क निकाल लो। टोटल वर्क निकालना हो तो ए जमा बी जमा सी तीस दिन में काम कर रहे हैं, उसको तीस से मल्टीप्लाई करवा दो, इन तीनों की एफिशिएंसी ऐड कर दो, पाँच चार नौ, नौ और तीन बारह, बारह गुना में तीस, ये टोटल वर्क हो गया। पूछा क्या गया है, ए कितने दिन में करेगा, तो पाँच यहाँ आ जाएगा, पाँच इसको डिवाइड कर देगा, छः बारह छः बहत्तर, तो यानी सेवेंटी टू डेज जो है वो लग जाएंगे ए को काम कंप्लीट करने में। यही सेम क्वेश्चन जो है वो आप देखेंगे, ये वाला क्वेश्चन है, इसमें बस देखिए, इसमें बस ये थर्टी सिक्स डेज दे दिए और कुछ नहीं है, सेम वो उसमें तीस थे, इसमें छत्तीस दिन दे दिए, वही है। देखिए ए जमा बी जमा सी जो है वो किसी काम को छत्तीस दिन में कर रहे हैं, ए और बी जो है वो करते हैं काम को तो वो दो टाइम्स ज़्यादा काम कर देते हैं सी से जितने टाइम में सी करते हैं। तो वही बात होगी ना, ए जमा बी की जो एफिशिएंसी है वो दो गुना ज़्यादा है सी से। A and C together can complete या complete a work three times of, अरे क्या बोल रहा हूँ मैं, A and C together can do three times of B's work. भाई ए जो ए और सी जो है वो बी का तीन गुना मतलब काम जो है वो सेम टाइम में कर देते हैं। तो ए जमा सी जो है वो बराबर है तीन गुना बी के। वही चीज़ जो अभी हम करके आए वही सेम चीज़ है, ये आप लोगों को एक बार खुद ट्राई करना ही, खुद करना ही पड़ेगा, हो जाएगा, कोई मुश्किल नहीं है। नहीं होगा तो अगली बार हम इसको डिस्कस कर लेंगे। ये मैं इसलिए जानबूझ के छोड़ रहा हूँ, देखिए वही क्वेश्चन है, वही सेम क्वेश्चन है, इसमें है नहीं, चलिए फिर भी करा ही देता हूँ, वरना कोई भरोसा नहीं है कि सर नहीं हो पाया। देखिए ए बी सी किसी काम को छत्तीस दिन में कर रहे हैं, ये डेज आपको दे रखे हैं, ठीक है। तो अब वही काम करना है अपने को। देखिए ये ए प्लस बी इसके नीचे सी आ जाएगा, ये टू बाय वन बनेगा। यहाँ ए प्लस सी इसके नीचे बी आ जाएगा, यहाँ पर आपके सामने थ्री बाय वन बनेगा। वही आपको करना है। इसको आप क्या कर लीजिए, ऐड कर लीजिए, ए बी और सी, इसको आप जब ऐड करेंगे तो तीन बनेगा, ठीक है। इसको आप ऐड कर लीजिए, इसको जब आप ऐड करेंगे तो क्या बनेगा, ए बी और सी, ये चार बनेगा। दोनों को सेम करना है, दोनों को सेम कैसे करेंगे, इसको चार से मल्टीप्लाई, इसको तीन से मल्टीप्लाई। जब इसको चार से मल्टीप्लाई करेंगे, ये जो है वो दे रखा है आपको वन, तो ये चार बन जाएगा। ये ए बी आपको दे रखे हैं दो, तो ये आठ बन जाएगा। तो ए बी की वैल्यू जो आपके सामने तो आठ बनकर आएगी, सी की वैल्यू आपके सामने चार बनकर आ गई। तो यहाँ पर आप देखेंगे ये सी जो है, ये यहाँ पर बी, बी दे रखा है ना, यहाँ बी वन दे रखा है, तो बी आपके सामने तीन बनकर आएगा। तो बी तीन बनकर आएगा, ए बी में आठ है तो ए कितना बनकर आएगा पाँच, बी कितना है तीन। तो यही सेम आपके सामने देखिए यहाँ लिखें, ए जो है वो पाँच है, बी जो है वो तीन है, सी जो है वो चार है। तो पाँच और तीन आठ, आठ और चार बारह, बारह की एफिशिएंसी से तीनों मिलकर काम करेंगे तो छत्तीस दिन में काम कंप्लीट हो जाता है। तो टोटल वर्क आपके सामने ये रहा। अब यहाँ पर बात करें किसका पूछा है कि सी अकेला उस काम को कितने दिन में करेगा। सी की एफिशिएंसी कितनी है, सी की एफिशिएंसी चार है, तो डिवाइड कर दो ना चार से, तो यहाँ पर आप चार, चार से डिवाइड करेंगे नौ, तो ये आपके सामने आएगा एक सौ आठ। एक सौ आठ दिन जो है वो लगेंगे सी को काम कंप्लीट करने में। तो ये आ गया आपके सामने थर्टी सेकेंड क्वेश्चन। अब आते हैं थर्टी थ्री के ऊपर। अरे क्या कर दिया मैंने, ओके थर्टी थ्री क्वेश्चन पे आते हैं। इसमें बोला गया है A two times efficient than B, C and D together do equal work in that time A and B together do. बोला गया है कि ए जो है वो दो गुना ज़्यादा क्षमता रखता है बी से, तो यहाँ पर ए दो है तो बी कितना होगा, बी वन होगा, ये जो बोला गया। फिर बोला गया कि सी एंड डी टुगेदर, यानी कि सी और डी जो है वो जितने जितने दिन में काम करते हैं उतने ही दिन में ए और बी काम कर पाते हैं, ये बात बोली गई है, ठीक है। अब बोला गया है if C and D lonely, यानी अकेले अगर वो काम करें तो 20 और 30 दिन में काम कंप्लीट कर देते हैं। यानी सी को एक तो ये गायब हो जाता है, यानी सी को कितने दिन लगेंगे, 20 दिन लगेंगे, 20 डेज। डी को कितने दिन लगेंगे, 30 दिन लगेंगे, यानी 30 डेज। तो ये काम कंप्लीट हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देखेंगे इनकी एफिशिएंसी की रेशो जो बनकर आएगी या एफिशिएंसी जो निकल कर आएगी वो निकल कर आएगी आपके सामने, इसकी तीन है, इसकी दो है, ठीक है। तो आप देखिए पूछा गया है then find how many days A अकेला उस काम को कितने दिन में करेगा, कितने दिन में ए अकेला उस काम को करेगा। तो अब देखिए काम तो आपके सामने साठ है, अब ए जमा बी की बराबर आपको दे रखा है सी जमा डी, सी जमा डी करें तो पाँच है, ठीक है। अब यहाँ तो रेशो थी, तो रेशो यानी इज इक्वल टू माने तो ये टू एक्स होगी, ये एक्स होगी, यानी कि एक्स फाइव बाई थ्री होगी। अब अगर ए की एफिशिएंसी निकालनी हो तो जस्ट इसको मल्टीप्लाई कर दो दो से, तो यानी कि ए की एफिशिएंसी निकल कर आएगी दस बटे तीन। टोटल काम कितना था? साठ था। एफिशिएंसी कितनी थी ए की? दस बटे तीन, ये तीन ऊपर चला जाएगा, जीरो से जीरो कट जाएगा, छः तीन अट्ठारह, एटीन डेज लग जाएंगे उसको कंप्लीट करने में काम को। तो ये हो गया आपके सामने थर्टी थर्ड क्वेश्चन, ये रहा एटीन, ओके, बीस का राइट आंसर हो गया। अब आते हैं लास्ट क्वेश्चन के ऊपर, जो सेम क्वेश्चन है जो अभी हमने किया है, ऐसा कुछ नहीं है कि आज हमने कोई अलग कर लिया अब तक। देखिए efficiency of A is equal to the efficiency of B जमा सी, ये बोला गया है कि ए की जो एफिशिएंसी है वो बराबर है बी जमा सी के। A B can do this work in twelve days, C alone in twenty four days. देखिए ए और बी किसी काम को करने में चौबीस दिन ले रहे हैं, सी उस काम को करने में, अरे नहीं नहीं उल्टा लिख दिया मैंने, सी चौबीस ले रहा है, सी चौबीस दिन ले रहा है और आ, ये कितने दिन ले रहा है, ये बारह दिन ले रहा है, ठीक है, ये बारह दिन ले रहा है। अब टोटल वर्क जो निकल कर आएगा वो चौबीस निकल कर आएगा, इनकी जो एलसीएम है वही आएगा, इनकी एफिशिएंसी जो है यहाँ दो बन कर आएगी, इसकी एक बन कर आएगी। अब आप देखें, ये भी अभी हम करके आए हैं ये क्वेश्चन। देखिए अब देखिए तीन जो है वो ए बी और सी की जो टोटल एफिशिएंसी वो तीन है, इस तीन को दो हिस्सों में बांट रखा है, A is equal to B जमा सी, दो इक्वल में बांट रखा है। तो आप बांटेंगे तो देखिए यहाँ पर भी डेढ़ आएगा और यहाँ पर भी डेढ़ ही आएगा, तो यहाँ पर डेढ़ आएगा जिसमें से एक तो सी है, एक तो सी ही है, तो बी क्या बचेगा, बी आधा बचेगा, तो यही तो तभी तो डेढ़ बनेगा, ये डेढ़ बनेगा। क्लियर हुआ? या ऐसे समझ नहीं आया तो अभी थोड़ी देर पहले मैंने करवाया है आप लोगों को, इसमें आप ए की वैल्यू पुट कर दीजिए, बी जमा सी हो जाएगा, यहाँ पर इससे भी आ जाएगा, इसमें मैं करके दिखा देता हूँ। देखिए ए की वैल्यू बी जमा सी कर दीजिए, बी जमा सी प्लस बी जमा सी इज इक्वल टू तीन, तो एक ये है, एक ये है, दो तो यही हो गए, दो इधर जाके इस तीन में से माइनस हो जाएगा तो एक बचेगा, दो बार बी बनेगा, एक बार ये रहा, एक बार ये रहा, बी ये दो नीचे चला जाएगा इसके एक के, तो एक बटे दो बनेगा। क्लियर हुआ? अब यहाँ पर चौबीस काम है, किससे करवाना है, बी से करवाना है, बी की एफिशिएंसी कितनी आई, हाफ आई, तो ये हाफ इसके नीचे चला जाएगा, ये दो ऊपर चला जाएगा, तो अड़तालीस दिन में जो है वो काम कंप्लीट करेगा बी। क्लियर हुआ? तो उम्मीद करता हूँ कि मैंने देखिए क्वेश्चंस कम लिए हैं ताकि आप लोगों को अच्छे से समझ में आए। धीरे धीरे क्वेश्चंस को करेंगे, ये ज़्यादा मुश्किल क्वेश्चंस नहीं थे इसलिए मैंने दस ले लिए। कभी हार्ड क्वेश्चन आएंगे तो उनको कम कर लेंगे ताकि आप लोगों को समझ में अच्छे से आ जाए। देखिए समझ में आया है तो मुझे कैसे बता सकते हैं, बेशक वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट सेक्शन ओपन रहता है, अपने डाउट लिखें, कोई भी चीज़ समझ नहीं आ रही आपको कैसे समझना है, कोई तरीका जो भी आपके मन में डाउट चल रहा है वो आप बेझिझक लिखिए, उस पर वर्क किया जाएगा, आपको समझाया जाएगा, आपके उस डाउट का रिप्लाई जरूर दिया जाएगा।
उसके अलावा पीडीएफ के लिए भी मैं बता देता हूँ। अब बच्चे बोलेंगे सर पीडीएफ मिलेगी क्या? बेशक मिलेगी। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिला है, वहाँ पर आप जाइए, टेलीग्राम के लिंक पे क्लिक करिए, आपको एक चैनल मिलेगा, लगभग आठ हज़ार के करीब उसमें बच्चे जुड़े हुए हैं, तो आप वहाँ पर इस वीडियो की पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video.